Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में देखेंगे एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका कक्षा तीन के विषय अंग्रेजी के Lesson number 12 Bala's Family का सॉल्यूशन। इससे पहले हमने Lesson नंबर 11 तक कंप्लीट सॉल्यूशन देखे हैं और विषय अंग्रेजी के अलावा जिन भी सब्जेक्ट्स के आपके एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका उपलब्ध हैं उन सभी से रिलेटेड वीडियोस भी हमने अपलोड कर रखे हैं। तो आपने अगर कोई भी वीडियो मिस कर दिया है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है, वहाँ पर जाकर के इन वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ हम देखेंगे Lesson number 12 Bala's Family का सॉल्यूशन। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं, जिसमें आपका क्वेश्चन फर्स्ट है, एक शब्द में उत्तर देना है आपको यहाँ पर, answer in one word. Bala and blank are friends. तो यहाँ लिखेंगे बाला की, जो बाला का फ्रेंड था वो कौन थी, सविता। तो यहाँ लिख देंगे Bala and Savita are friends. Second question है दिस इज बाला, यहाँ लिख देंगे फादर इज अ डॉक्टर। तो यहाँ लिखेंगे Savita's father is a doctor. What is the name of Bala's mother, तो यहाँ लिखेंगे मिसेज राजी देवी। फोर्थ क्वेश्चन है in which class Savita has study, answer लिखेंगे Savita has study in class 3। Fifth question है what is the name of Bala's grandfather, तो यहाँ लिखेंगे mister Girdhari Lal, mister Girdhari Lal. Six question है complete the paragraph with the help of given words. आपको पैराग्राफ दे रखा है जिसे कंप्लीट करना है आपको दिए गए वर्ड्स के थ्रू। तो यहाँ लिखेंगे Savita has come to Sonpur from Bhopal, her father is a doctor, he works in government hospital it's Sonpur, it is Sunday. Seven question है this is your family tree, write the name of your family member in the given space. आपका ये फैमिली ट्री दे रखा है जिसमें आपको सेल्फ नेम लिखना है और आपके जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनके नेम लिखने हैं। ठीक है, जैसे मैंने लिखा है सेल्फ, अजय, मदर का नेम लिख दिया है रजनी, फादर का name Lalit, grandfather Jagdish, grandmother Kiran, brother Prem, sister Mona. ठीक है, इस तरह से कंप्लीट होता है आपका फा-, जो फैमिली ट्री है। नेक्स्ट हम देखेंगे असेसमेंट शीट नंबर 7 का सॉल्यूशन, जो कि आपके Lesson नंबर 12 से ही रिलेटेड है। क्वेश्चन फर्स्ट है this is mister Roshan Lal, तो यहाँ लिखेंगे he is a farmer. Question second है make 3 relation words with the help of given words. आपको गिवन वर्ड्स से 3 रिलेशंस बनाने हैं, जैसे कि यहाँ बनाएंगे grandparents, grandmother, grandfather. Question third है what does Bala call her parents and grandparents. Answer लिखेंगे फादर बाबूजी, मदर अम्मा, ग्रैंड मदर दादाजी, ग्रैंड मदर ग्रैंड फादर दादाजी, ग्रैंड मदर दादी जी। ठीक है, तो इस तरह से कंप्लीट होता है असेसमेंट शीट नंबर 7 का सॉल्यूशन और साथ ही हमने देखा Lesson नंबर 12 का भी सॉल्यूशन। इसी तरह हम आपकी कक्षा से रिलेट और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस देखते रहेंगे, तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।